बी काफी चलते रहे और मैं यह प्रश्ण आप से मैं दो भाग में करूँ आभी बहरा भाग हम लोग 1947 तक रखते हैं क्योंकि उसके बाद पूरी पर एक प्रिश्ट भूमी बदल जाती है तो 47 तक बहुत सारे केसे जो जिस पर 1936 के एक बहुत फेमस केस है तो इन केसे का सब्सक्राइब करते हैं और काफी जो डिस्प्यूट्स हुए वह उस समय की जो मैंस्ट्रेट थे वह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि उप्तारव नहीं था पर जो हमने पहला इसमें सिविल सूट देखा वह सिविल सूट नंबर 62 of 1936 जो दी महम्मद का केस सब्सक्राइब कर दिया है और मैं आपको पैरा पढ़कर सुनाने जा रहा हूं जिसमें दी महम्मद में इसको मस्जिद होड़ कर दिया गया है जैसे कि दिमाग को जब काशी में आ जाता है कि बापा चड़ जाते हैं तो वैसे हमने कोड़न में होते हुए देखा अब उन्होंने किताब खोल लिए पैरा पढ़ा जो उन्होंनों पैरा में लिखा हुआ था कि पैरा नंबर 40 दिन मॉपर को मुझे आदे कि यह बख संप पर पढ़ा जाते हैं इसको मैं बहुत सरल भाषा में समझाना चाहता हूं एक इंडिविजूल कैपेसिटी में सिविल सूट किया गया था जैसे अब कोई केस अपनी इंडिविजूल कैपेसिटी में किसी के खिलाब करूं तो वह मेरे और उनके बीच में बाइंडिंग राम मंदिर केस में जितने लोग यहां बैठे हुए शायद पार्टी नहीं है पर राम मंदिर के जज्ज्मिंट हुआ है सुप्रीम कोट से रिलाबाद हाई कोट से वह हम सब बाइंडिंग है क्योंकि सीपीसी में विवस्ता है और वन रूलेट की प्रक्रिया यह होती है कि अगर कोई केस हाई कोट या सुप्रीम कोट उसको और वन रूलेट का मान लेती है तो उसमें जो भी आदेश होता है वो जो लोग पार्टी ना भी हो उन पे वो बाइंडिंग होता है तो सबसे पहली बात यह है कि दीन मुहमद के केस और वन रूलेट का केस नहीं था वो इ है उस रॉंग को रेक्टिफाइब करने की दीन मुहमद केस में लिखा हुआ है और जो मस्जिद के तीन गुंबद है उसको वफ संपर्ति घोशित किया गया विना वफ के कोई डॉक्मेंट हुए यह भी उसमें साबित हुआ है कि और अंजेब ने कोई नहीं कि थी क्योंकि कि वफ आप वही कर सकते हैं अस्लामिक लोग के साब से जो आपकी खुद की सेल्फ अक्वाइट संपर्ति यह सारे लैक्यूनाज है दीन मुहमद के दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो बहुत ही क्लिंचिंग है दीन मुहमद केस में बारा उस तरह ब्रिटिश गर् कि जो बात है वो गवाईयों में उस समय दीन मुहमद में जो बारा लगोवी गवाईया हूं यह बात उन्होंने कही है और उस गवाई को आज तक डिसकार्ड नहीं किया गया है तो इसलिए नाइंटिन थैक्षिस का जो जो उसके बाद आया उसके बार उसके क्योंकि उन्ह लोगों पर पाइंडिंग नहीं और उस तभी उस एरीना में मैं एंटर नहीं करता हूं क्योंकि जब वो जज़्ज्मेंट दो लोगों के बीच का है तो यह रेप्रेसेंटेटिव सूट है इसलिए वह हम पर बात के जो हम इंडिपेंडेंट एरा की कोर्स में लाएं क्यों जो इतिहास में आप रहंताओं ने किया है आप उसको रैक्टिफाई कर सकते हैं और काशी विश्ना की केस में आपको बताना चाहता है एक एक आया यूपी काशी विश्ना टैक्स 1983 जिसमें इस देश की संप्रमु ने इस देश के सौबरन ने सेक्शन 4 सब क्लॉस 9 में यह इस पाज कहिए कि टेंपल मतलब टेंपल की डिए मतलब जो आज का मंदब हैं जो वेल हैं जो आस्थान एस्थान उन सब को टेंपल की परिदी में लिया तो जो लोग आट लोग बात कर रहे हैं आप यूपी काशी विश्ना टैक्स जिसमें आज के दौरान महां पे जहां पर व्याजी का टैखाना है जो अभी आगे जिसकी क्योंकि खुदाई का जब आदेश हुआ था तो महां पर जिसकी अभी गहता से जाच होना बाकी है और जो वजू टैंग में चीज मिली है उसकी भी जाच होना बाकी तो यह सारी चीजें हैं पर मुझे ऐसा लगता है कि दीन मुहमन में इस सारी चीजें कवर्ड नहीं की गई थी इसलिए कोई आपने अगर इंडिविज्वल के पैसि